आओ सावतों पहला ऐसे देन द्याल महान पर उबकारी सर्व रख्यक सर्व व्यापक सत्गुरांदी बक्षी हुई फते परवान करनी वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फते काल वाला पर सांग अज मोड फिर शुरू करिये हिंदू दा सवाल आप हिंदू मत अनुसार सेख तर्म वेच वर्ना दी वांड नई मान दे पर गुरु नानक साहिप वर्नम र्यादा दे दूर होन पर शोक कर दे हन और मलेश पाशा दी भी निशेद दस दे हन यथा खत्रिया ता तर्म छोड़िया मलेश पाख्या गही स्रेष्ट सब एक वर्न होई तर्म की गत रही तनासरी महला पहला अंग छेसो त्रेड सेख दा जवाब निरादर करके अर्बी फार्सी दी शर्न लेंदे हन और सारी स्रिष्टी अर्थार अर्थार थे हिंदूस्तान दी प्राजा जे कोई हिंदू आखे के तुसे हिंदूस्तान क्यों आखदे हो क्योंकि तुसे हिंदू नहीं हो ता एसदा उत्तर ए है के जो देशदा नाउं मुसल मानाने राख देता और सारे प्रसिद हो गया और जे सनू हिंदूआने आदर नाल मानलया वो सदे विरुदहुन होर नाउं कलपना अग्यान है और देश दे नाउं नाल ता रमदा कोई संबंध नहीं जे असी ए आखी है के असी अफगान स्थान विच रह के भी अफगान स्थान नहीं कहांगे क्योंकि असी अफगान नहीं हां ता साड़े मुर्खता है ऐसे ही काफर स्थान विच रहन करके कोई काफर नहीं हो सकदा और सारे स्रिष्टी अर्थार्थ हिंदुस्तान दे परजा एक कवर्ण अर्थार्थ मुसल्मान हो गई है और तरम दे रेत मुड़ों ही जान दी रही है सिदात गुरू साहिवदा एह है कि जिस देश दे लोग एक लाख तो डेग की खुशामद डार और लालज पिछे आपना तरम हार दिन दे हन ओ महा अतरमी और कमीने समझे जान दे हन जे गुरू नानक साहिव आप दी मन्नी मलेश पाशा दे विरोध हुन दे ता यक अर्ज गुफतम पेस तो दरगोस कुन करतार तिलांग महला पहला इत्यादक शब्द ना उचार दे एक पर पंची सेख ने साखी वच लिखिया है के गुरू गोबें सिंग साहिव हुकम दे दे हन के मेरा सेख फार्सी ना पड़े पर उसने ए नहीं सोचया के जफर नामा दे करता और पाई नंद लाड जी दी फार्सी कवता नुसन मान देन वाले कलगी तर स्वामी जे अरबी फार्सी नु मलेश पाशा मान देतां खाल सा फत है देग तेग और दस्तार आदग पाद कदे ना वर्त दे अजेहे पर सांग साखियां वेच दर जहून दा कारण ए है के ज़ाद पंजाब वेच सिखां दा राज पर ताफ होया उस वेले अनमातियाने सिखां नु बुद्धू रखन वास्ते और सारे काम सरदैव आपने हाथ रखन ले गुरू साहिब दे एहो जेहे बचन परकट किते और सिखां नु एपी समझाया के पढ़ना ता मुणशी मजदूरां दा काम है आप दा काम साड़े पर हकूमत करना है असी आप दे नोकर लेखन पढ़ननू थोड़े हां आप जो हुकम करो उस दी ता मील करनू हार वेले त्यार हां इस उपदेश दा पंजाब वेच आजेहा असर फैल्या के सेख सरदारां दे वेटे साब निरखर रह गए और राजदा परबांद उन्ना दे हाथ चल्या गया जो सेख तरबनू पंजाब वेच देखना नहीं संजोंदे और इनाचा लाक आदमिया ने केवल नेती प्रबांद ही आपने हाथ नहीं लिया सगों सिखा दे तार्मक नियमा वेच वी और जेही गडबड़ी कीती के आज ताइं पूरा सुदार नहीं हो सक्या और जे आप दे मन्नी होई वर्न मर्यादा दे विश्वासी हुन दे तां सेख तरम वेच चार वर्न एक वर्न कराया दा अमल ना कर दे मेरे प्रेमी हिंदू पाई गुरू साहिव किते जाती वर्न दे पाक पाती नई सन ओ सब संसार दे जीवानों एक पिता एकस के हम बारक सोरठ महला पज्वान तुम मात पिता हम बारक तेरे जान दे सन लो तुहानों जाती दे विशे होते सदुगुरां दे पुवित्तर बचन सुनाईए फकड जाती फकड नाओ सब ना जिया एकाश आओ फकड तो जाती तो पाव अग्यान दे कलपना मूर्खता दा टकवान जे जाननों जोत ना पूछो हो जाती आग्या जात ना है आसा महला पहला वाहिगरू दाही परकाश हर जगा जानों और आदमी दे जो बुद्धी और चमतकारी विद्या है ओसदी कदर करो जाती दे ख्यार मगर लगके गुणा दे विरोधी ना बढ़ो अग्या जातना जोर है अग्या जीयो नवे जिनकी लेख्या पातपवै चंगे चंगे सोई के वाह रासा महला पहला जात जनम नह पूछी है साच कार लेहो बताई सा जात सा पात है जेह कर्म कवाई परबाती महला पहला नामा शीबा कबेर जोलाहा पूरे गुड़ते गत पाई बराम के बेते साबद पशान हैं हो मैं जात गवाई सेरी राग महला ती जा आंगस्ता आठ आग्या जात रूपना जाए तेहा हो वै जेहे कर्म कमाई अग्या जात ना पुछिये कर्णी सब्द है सार हमरी जात पात गुर सत गुर हम वेच्यो सिर गुर के सूही महला चवथा जाती दे नाड जद पात पंकत शब्द आउदा है ता गोत दा बोत खुंदा है खसम विसार हे ते कम जात नानक नावै बाजसनात पगत रते से उत्मा जात पत सब्द हुए बिन नावै सब नीच जात है बिष्टा का कीड़ा हुए पतत पुईत्तर लिए कर अपने सगल करत नमस करो बर्न जात को पुछे नाहे बाच्छे है चर्नरवारो गोजरे महला पंजवार जात का गर्ब ना कर यह कोई भ्राम बिंद सो ब्रहमन होई पंचतात मिल देही का आकारा काटवाद को करे भी चारा पैरो महला ती जा गर्ब वास में कोल नहीं जाती ब्राम बेंदते सब उत पाती काहो रे पंडत बामन कावके होई बामन कह कह जनम मतक होई रहाओ जो तू ब्रहमन ब्रहमनी जाया तव आन बाट काहे नहीं आया तो मकात ब्रहमन हमकात सूद गवडे कभीर आन बाट तो पाव मुख आधक तों क्यों नहीं जम्या हिंदो तुरक कोव राफ जी इमाम साफी मानस की जात सब एक पहचान वो राफ जी शीया इमाम साफी मुसलमान अदा एक फिरका एक्के नैन एक्के कान एक्के देह एक्के बान खाक बाद आतश आओ आब को रलाओ है अकाल उस्तत पाई गुर्दास जी दिवार चु लिखिया है कि ये पांडा ना विचारिया है पगता जात सनात ना काई बर्न जात को दूर तर ऐसो सिख सो लख गुरपर ताप सूर्य है जात बर्न की कान तज मिलहे खाल से संग गुरबानी सो प्रेम कर मन रूप गुड़ा रंग गुरपर ताप सूरज सो प्यारे हिंदू पाई साब साड़े सद्गुराने जनमतों जाती ना मन के सब बर्नान एक कार दिता है देखो परमान पाई गुर्दास दिवार चु लिखिया है चार वर्न एक वर्न कराया चार वर्न एक वर्न कर वर्न अवर्न तमोल गुलाले आश्ट ताथ एक ताथ कर वेद क्तेव ना पेद विचाले गुरु साहिब ने चार वर्न एक कार के नमा सेख तरम वाहिगुरु दा लाल केस तरह बना दिता एस पर पाई गुर्दास जी दिरिश्टांत देंदे हन के जेस तरह पान चुनना काथ सुपारी एनान एकठा कर नाल सुर्ख रंग परगठ हो जानता है गुरु साहिब ने केवल चार वर्न ही एक नहीं कीते सगों आश्ट तातू चार मजब अते चार वर्न अपेद कर दिते और उना वेच पेद करन वाले जो वेद और कुरान आदक पुस्तक सन उनान के नारे करके गुरुबानी द्वारा एह निश्चा करवा दिता के एक नूर ते सब जग उपजयाग काउन पले को मंदे परबाती कभीर चार वर्न चार मजब चर्न कवल सर नागत आया पारस परस जाग आस्ट तात एक तात कराया हुकम रजाई चलना गुर्मख गाड़ी राहो चलाया वार पाई गुर्दास जी चार वर्न एक वर्न होए गुर्मख वडियन सानमख गोते साथ संगत मेल दादें पोते पाई गुर्दास जीवार गंग मनारस हिंदुआ मुसलमाना मक्का काबा करकर बाबा गाविया वजन ताल वजन ताल मिर दंगर बाबा चार वर्न एक वर्न होए साथ संगत मिल होए तराबा चंदन वास वनास पत आवल दोम ना सेम खराबा साथ गुर्दे सेख गुरू दी संगत कारके साथ गुर्दा रूप बन जान दे हन हिंदु मात दी तरा ब्रामन शत्री व्याश दी जनम तो मनी होई खराबी नई रहन दी एसे विशे आपनो एक इतिहासक पर संग सनुदे हां सिरी गुरू अमर दास जी दे समें अग्यानी लोग सिखां वेचे जाती वर्न आदक पेद दूर होया देखके सैज तारी सिखन जो सानु परम प्यारे और साड़ा आंग हन अजेहे पर संग पढ़के निश्चा करना लोड़िये के सद्गुर्द सिख मुड़तों ही निरोल निर्मल खालस रह हन सो बादशा अकबर पास शिकायत कीती जेस्ता जिकर गुर्परताप सूर्या दी पहली रास्ते तिर्ताड में अंसु वेच एस तरह है पंथ नमीन परकाशन करेओ बेद बर्न जाती पर हरेओ चतर बर्न एक देग अहारा एक सामसे में तर और प्यारा सुन खत्री द्वेज गन अग्यानी परम अपगत जात अभिमानी एक दिन मेल सब मसलत करी एह तो रेत बुरी जग परी आप द्वेज को नहमान नह कोई खत्री तरम नश्ट सब होए चातर बर्न को एक मत करेओ प्रेष्ट होए जग तरम पर हरेओ एक थाल पूजन सब को खई संकर बर्न प्रजा अब पई देव पितर की मनता छोरी सब मिर्याद जगत की तोरी लाव पूर पई लाव पूर गए फिरांदी सारे डेग अकबर के जाए पुकारे गोईंदवाल अमर गुर होवा बेद बर्न चारों का खोवा राम गाय त्री मंतर ना जपै वाह गुरू की थापन थपै श्रोत सिम्रत के राहो ना चाले मन को मत कर पई निराले कई अनमती आखदे हन के सिरे गुरू राम दास जी ने बाश्या अकबर दी सवा वेच गाय त्री दा पाठ कीता एस कारके गुरू साहिब गाय त्री पकदसन पर ओ ए नहीं सोच दे के जे गुरू जी गाय त्री नो हिंद्वां दे तरा गुर्मंतर मान दे था कदे अकबर दे सामने उचारन ना करदे और आपने सिखा वेच जरूर गाय त्री दा परचार करदे केवल गाय त्री अथवा वेद्दा दा ग्याता होन करके कोई पुर्ष हिंदू नहीं हो सकदा जाद ताई ओ एन्ना दा शर दालू ना होगे एसी तरह जे कोई पाई गुर्दास जी दी पहली वार्दी एह तोक दित्ती बांग निवाज कर सोन्न समान हुआ जहाना पाड़के आखे के गुरु नानक साहिव मुसल्मान सन ता ए उस दी मुर्खता है दिवेजादा मोकसं संसकार जनेव ता आरना है सो ओस बाबत साथ गुर्दे ए वचन हन दायाक पाह संतोख सूत जात गंडे सात वाट एहोज नेव जी अक हैता पाडे कात चाउकड मुल अनाया बहचव कैपाया सिख्खा कान चड़ाया गुरु ब्रहमन थिया ओ मुआ ओ चाड़ पया वेतग्गा गया है वेतग्गा आपेवत्य वाट तागे अवराकत्य लैपाड करेविया हो कड कागल दसेरा हो सुन वेखो लोका एहोई विडान मन अंदा नाव सुजान वार आसा महला पहला जाद सद्गुरान पुरोहित जिनेव पहर उन लगा ताद गुरु नाणक देव स्वामी ने एशब्द उचारया है गुर नाणक साहेवतों लै के कालगी तार परियांत किसे सद्गुर ने जिनेव नहीं पहरया कितने कु सिखाने कु संगा दे कारण गुरुबानी दा पाव समझे विना अनेक चूठियां साखियां बना कडियां हन जो गुरु आशेतों विरुद होन करके मनन योग नहीं हन ये शर्तिया कडमा है जिस दा अर्थ ए है के जे तेरे पास अजेहा जिनेव है तां पादे नहीं तां सूत दा जिनेव असा नहीं पहर न पाड़ा लेके साई पुत्री जज्मान की सा तेरी एततान खादा तेरा जनम गया सिखा कन चड़ाईया गुर ब्रामन थिया ओहो मुवा ओहो चाड़ पया वे तगगा गया पहाड़ी राजयान दस्वें गुरू साहिब ने सेंग सजन ले ए उपदेश दिता चूठे जन्यू जातन ते आगो खड़ गतार अस्तो जपाग लागो बिख्या किर्या पद्धन ते आगो जटा जूट रहबो अनुरागो जटा जूट तूपाव अमुंडित सिख्खा वेच ए संकेतक पद हो गया है सो एसदे उत्तर वेच राजयान आख्या एह तो रहत कठन नह होई चार वर्नसों करहेंर सोई बेद लोग मत सरबत आगी सिरी अस्तोज के हवें अनुरागी द्वेज खत्रे पूताण के जंजू तर्म तुराए लैपोजन एक ठांगी यो भूड़ी बात बनाए पूजा मंतर क्रिया सुब कर्मा एह हमते छूटत नह तर्मा पित्र दंड देवन के कामा कत छूटत हमसे अभिरामा गुर्बलास पाशाई दस्मी क्रत सुखा सिंग गुरू का सिंग जंजू टिक्के दी कान ना करे रहत नामा पाई चौपा सिंग जिनेव पाई के विवाश राद पेंड आधक ना करे साव जुगत गुरू की मर्यादा अरदास से करे रहत नामा पाई दया सिंग जी पाई दया सेंजिनों ए लिखन दी तान लोड पाई के हिंदू लोग सिखानों देव और पितर करम करन लई प्रेर दे रहिंदे सन और कई अग्यानी जो तक्के चाड़ जान दे उनना दे जनेव पाके और सिखी दे चेन उतार के श्राद आदक करम करम अंदे सन जेहा के हुण भी कई एक नाउत रेख सिखा नाड वरताओ होंदा है खास कार के गया आदक तीर्था उपर सो गुरु प्यारी गुरु स्वारी सा संग जी आज ए पर संग आपां एते ही संकोच दे हां काल मोड फिर शुरू करांगे देवा गया वाहे गुरु जी का खाल सा वाहे गुरु जी की फतिए